Welcome back to YouTube channel. YouTube channel में आपका स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के Mcqs। ये रिवीजन Mcqs है तो पहला क्वेश्चन आपकी ओर आ रहा है। पहला क्वेश्चन है, the Cripps offer was regarded as post dated cheque by, ये किसने कहा था कि ये पोस्ट डेटेड चेक है? याद रख लीजिएगा, गांधी जी ने कहा था क्रिप्स ऑफर को post dated cheque. Second question है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, the Asiatic Society had been established in Calcutta by, ये किसने एस्टैब्लिश किया था? तो option B is the right answer, Sir William Jones. मैं ऑप्शन इसलिए नहीं पढ़ रहा हूँ ताकि आपका टाइम बच जाए और मैं नहीं चाहता हूँ कि ऑप्शन पढ़ने के बाद आपका इस वीडियो को मैं ज़्यादा से ज़्यादा खींचूँ। India wins freedom is autobiography of, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिएगा। अब्दुल कलाम आज़ाद ने लिखी थी India wins freedom. Who had succeeded Mir Jafar to the throne, यानी किसने सक्सीड किया मीर जाफ़र को थ्रोन में? तो याद रख लीजिएगा मीर कासिम जो है वो मीर जाफ़र के बाद नवाब ऑफ बंगाल बने थे। उसके बाद फिर क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी ओर आ रहा है। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है प्लीज़ एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। The Deccan Educational Society founded by, ये किसने फाउंड किया था? तो ऑप्शन आपके पास सही है जो भी है, लेकिन याद रख लीजिएगा Bal Gangadhar Tilak is the right option. उसके बाद फिर Gandhi ji launched the Kheda Satyagraha in, Gandhi ji ने कब लॉन्च किया था खेड़ा सत्याग्रह? आपके पास ऑप्शन मौजूद है, लेकिन जो खेड़ा सत्याग्रह लॉन्च किया था गांधी जी ने वो किया था 1918 में, 1918 में। उसके बाद एक सोसाइटी बनाई गई थी, सेवा साधन वाज फाउंडेड बाय, ये किसने बनाया था? याद रख लीजिएगा बी एम मालाबारी ने बनाया था Seva Sadan. Question number eight आपकी ओर आ रहा है, which among the following acts had introduced the separate electorate for Muslims, यानी किस किस एक्ट की वजह से मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया था? देखिएगा यहाँ पे आप एलिमिनेशन मेथड भी आ, जो कर सकते, यूज़ कर सकते हो। एक्ट ऑफ 1858 याद रख लीजिएगा, इस एक्ट में क्या हुआ था, इसमें चार पांच क्वेश्चंस बन जाते। टाइटल चेंज किया गया था, पहले जहाँ पे बोला जाता था governor general of Bengal, governor general of India, लेकिन 1858 एक्ट के बाद कहा गया जो है वो एडिशनल टाइटल दिया गया, वाइस राय का टाइटल दिया गया। उसके बाद फिर यहाँ पे 1892 का एक काउंसिल एक्ट बनाया गया था। उसके बाद फिर 1890, 1861 में, तो याद रख लीजिएगा इसका ऑप्शन जो है वो 1909 है। उस वक्त के गवर्नर जनरल कौन थे याद रख लीजिएगा, ये भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन यहाँ पे। 1909 में गवर्नर जनरल थे Lord Minto second, Lord Minto second, जी हाँ मिंटो सेकंड। उसके बाद फिर in whose viceroyalty the controversy of Ilbert Bill had arisen, तो एल्बर्ट बिल जो एराइजन हुई थी कंट्रोवर्सी, याद रख लीजिएगा ऑप्शन ए इसका जो सही आंसर है। और इसका टाइम था, टाइम जो था गवर्नर जनरल का, क्योंकि ये भी पूछा गया है 1880 से लेके 84 तक। उसके बाद फिर 84 से जो है वो लॉर्ड डुफेरिन आ गए, तो इसके दौर में लॉर्ड डुफेरिन के दौर में इंडियन जो है वो आईएनसी बना था, इंडियन नेशनल कांग्रेस बना था 1885 में।
क्वेश्चन नंबर टेन डिस्कस कर लेते हैं। Gandhi ji founded Sabarmati Ashram in, Gandhi ji ने साबरमती आश्रम 1916 में बनाया था। क्वेश्चन नंबर 11 डिस्कस कर लेते हैं। When did Vasco da Gama discover the Indian sea route? Indian sea route Vasco da Gama ने कब डिस्कवर किया? यहाँ पे याद रख लीजिएगा 1498। लेकिन आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, इससे पहले वास्को डी गामा से पहले जो है वो बार्थोलोम्यू डेज, बार्थोलोम्यू डेज जो है वो निकले थे इंडिया को डिस्कवर करने के लिए, और उन्होंने डिस्कवर किया था केप ऑफ गुड होप जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। राइट बॉटम, अगर आप, आप अफ्रीका का मैप देखोगे तो बॉटम में केप ऑफ गुड होप है जो कि साउथ अफ्रीका में है। During whose tenure was a British rule established, इन्हें किस किस दौर में ब्रिटिश रूल जो है वो रूल को इस्टेब्लिश किया गया? लॉर्ड डलहौजी। उससे पहले भी था लेकिन इस्टेब्लिश फर्मली जो है वो लॉर्ड डलहौजी के दौरान हुआ, क्योंकि इसने जो है वो पॉलिसी इख्तियार कर ली थी लॉर्ड डलहौजी ने, जिसको कहा जाता था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। उसके बाद फिर क्योंकि इसने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत सेवन स्टेट्स को एनेक्स किया तो वहाँ से इस्टेब्लिश हुआ ब्रिटिश रूल। उसके बाद फिर when did Indian rebellion begin, India का रिबेलियन कब स्टार्ट हुआ? याद रख लीजिएगा 1858। इसको ग्रेट अपराइजिंग भी बोलते हैं, म्यूटिनी भी बोलते हैं, तो इसमें बहुत सारे रिवोल्ट ऑफ 1857 भी बोलते हैं, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी बोलते हैं इसको, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। और याद रख लीजिएगा फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हमेशा पूछा गया ये क्वेश्चन, किसने लिखी है book first war of independence? तो ये लिखा है वी डी सावरकर ने, सावरकर। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, उस क्वेश्चन नंबर 14 डिस्कस कर लेते हैं। When was Queen Victoria's proclamation, कब हुई थी क्वीन विक्टोरिया की प्रोक्लेमेशन? 1858 में। Who was the founder of Arya Samaj? देखिएगा आर्य समाज का फाउंडर कौन था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती थे, और इसने एक नारा लगाया था, go back to Vedas, go back to Vedas. हमेशा ही क्वेश्चन पूछा जाता है। Question number 16, who established Ramakrishna Mission? Ramakrishna Mission किसने एस्टैब्लिश किया? स्वामी विवेकानंदा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 जल्दी से, when was Indian Councils Act announced? Indian Councils Act जो है वो 1909 में अनाउंस किया गया था। अगर यहाँ पे देखिएगा ऑप्शंस को आपको ढूंढ लेना है, 1862 में, 61 में, 1892 में, उसके बाद फिर 1909 में, इसी तरह से आपको याद रखना होगा, क्योंकि यहाँ पे ये ऑप्शन तो नहीं है, ये भी ऑप्शन नहीं है, तो सही ऑप्शन जो है वो 1909 है। जो अभी आपको हमने कहा कि सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया था मुस्लिम्स को 1909 में, और उस वक्त के गवर्नर जनरल जो थे, वाइसराय जो थे, लॉर्ड मिंटो थे, जी हाँ, और जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे 1909 में, याद रख लीजिएगा, इस ये हमेशा पूछा जाता है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो थे वो थे मॉर्ले।
Question number 18, when was dyarchy system introduced? तो डायरकी सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया था 1911 में, याद रख लीजिएगा। और इस वक्त के गवर्नर जनरल जो थे वो थे लॉर्ड चेल्मसफोर्ड, लॉर्ड चेल्मसफोर्ड। और 1911 में गवर्नर जनरल कौन थे, वाइसराय कौन थे, याद रख लीजिएगा। 1911 में, 1911 में वाइसराय जो थे वो थे Lord Hardinge, Lord Hardinge second, it was Lord Hardinge second. उसके बाद फिर 1927 में जो गवर्नर जनरल थे वो याद, याद रख लीजिएगा लॉर्ड रीडिंग थे। उसके बाद when was Rowlatt Act passed, Rowlatt Act को कब पास किया गया था? तो 1919 में रौलट एक्ट को पास किया गया था। Who was the first recipient of Nobel Prize for literature in Asia? तो अनडाउटली रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था फर्स्ट नोबेल प्राइज जो कि लिटरेचर में कहाँ पे एशिया के थे वो पहले Asian. When was non cooperation movement launched? Non cooperation movement launch किया गया था 1920 में, और ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च किया था सपोर्ट करने के लिए खिलाफत मूवमेंट को। उसके बाद अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। When was Simon Commission sent to India? Simon Commission 1927 में जो है वो आया था, और ये याद रख लीजिएगा यहाँ पे साइमन कमीशन में सिर्फ और सिर्फ वाइट कमीशन था ये, इसमें कोई भी इंडियन शामिल नहीं था। उसके बाद फिर question number 23, when was civil disobedience movement launched? Civil disobedience movement जो है वो लॉन्च हुआ था 1930 में, 1930 में। Question number 24, who organised the Indian army, Indian National Army? Indian National Army जो है वो ऑर्गेनाइज किया था सुभाष चंद्र बोस ने। उसके बाद आज का लास्ट क्वेश्चन, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसा रहा आपको कम टाइम में ज़्यादा content. Who integrated 565 princely states into India? यानी किसने इनको जो भी प्रिंसली स्टेट्स थी 565 उनको एक इंडिया किसने बनाया? याद रख लीजिएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल उस वक्त की जो है वो पहले इंडिया के होम मिनिस्टर थे ये। तो ये रहा आज का कंटेंट, पहला जो है वो Mcqs का था, revisions. Thank you very much.